कर्ण की मृत्यु होने के बाद दुर्योधन शोक से भरे हुए थे, किंतु महाभारत युद्ध में अठारहवें दिन युद्ध जारी रखने के लिए वह शल्य को सेनापति नियुक्त कर देते हैं। दुर्योधन मन का ध्यान लगाने के लिए वन में एक सरोवर के अंदर जाकर ध्यान लगाने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर शल्य कौरव सेना की कमान संभालते हैं। तभी उन्हें देख युधिष्ठिर अर्जुन से कहते हैं कि तुम संसप्तकों से युद्ध करो, भीम कृपाचार्य से मोर्चा लेंगे तथा मैं शल्य से युद्ध करूंगा। शल्य और युधिष्ठिर भिड़ गए। चारों ओर से शल्य पर आक्रमण होने लगे। वे ढाल और तलवार लेकर रथ से कूदे तथा युधिष्ठिर को मारने दौड़े। इसी समय युधिष्ठिर ने शल्य पर एक घातक शक्ति का प्रयोग किया, जिससे शल्य की मृत्यु हो गई। कौरव सेना भाग खड़ी हुई। सहदेव शकुनी पर झपटे। शकुनी का पुत्र उलूक अपने पिता की रक्षा के लिए बड़ा, पर सहदेव ने उसके प्राण ले लिए। सहदेव ने शकुनी पर भी एक तीर छोड़ा तथा शकुनी भी मारा गया। शल्य और शकुनी के मारे जाने के बाद युद्ध समाप्ति के लिए दुर्योधन की मृत्यु भी आवश्यक थी, किंतु दुर्योधन रण क्षेत्र पर दिखाई ही नहीं दिए। श्री कृष्ण ने कहा कि बिना दुर्योधन का वध किए पूरी विजय नहीं मिल सकती। उसी समय गाँव से आने वाले लोगों ने बताया कि पास के सरोवर पर एक मुकुटधारी व्यक्ति को हमने देखा है। ये सुनकर पांचों पांडव भाई और श्री कृष्ण हथियारों के साथ सरोवर के पास दुर्योधन को ढूंढने की आशा लेकर जाते हैं। जब श्री कृष्ण ध्यान से सरोवर को देखते हैं तब उसके अंदर उन्हें दुर्योधन ध्यान लगाते हुए नजर आते हैं। इस पर भीम दुर्योधन को आवाज लगाकर कहते हैं कि वह कितने कायर हैं जो अपनी जान बचाने के लिए सरोवर में छुपे हुए हैं। यशवंत दुर्योधन सरोवर के अंदर से भीम को कहते हैं कि वही ये ना समझे कि वह अभी भी किसी को मारना नहीं चाहते। वह अभी भी पांडवों से पूर्ण शत्रुता रखते हैं, किंतु अब वो इंद्रप्रस्थ नहीं चाहते। यदि उनकी जीत होती है तो भी वह इंद्रप्रस्थ पांडवों को ही दे देंगे। युधिष्ठिर कहते हैं कि एक दिन तो तुमने सुई की नोक के बराबर भूमि देने से भी मना कर दिया था, तो अब तुम इंद्रप्रस्थ देने को तैयार कैसे हो गए? दुर्योधन कहते हैं कि मैं इंद्रप्रस्थ में अपने प्रियजनों के साथ रहना चाहता था, ना तो अब मेरे प्रिय भाई रहे, ना तो मेरा प्रिय कर्ण रहा, अतः मेरे लिए अब इंद्रप्रस्थ व्यर्थ हो चुका है, किंतु अभी भी मेरी तुम पांचों भाइयों को मारने की पूरी इच्छा है। इस पर युधिष्ठिर कहते हैं कि यदि तुम्हें युद्ध में विजयी होने की इतनी इच्छा है तो मैं तुम्हारा बड़ा भाई होने के नाते तुम्हें एक अवसर देता हूँ। तुम हम पांचों में से किसी एक को चुन लो, अपना मनपसंद युद्ध कौशल चुन लो। यदि तुमने हम में से किसी एक को भी हरा दिया तो मैं ये जीत तुम्हारे नाम कर दूंगा। ऐसा इसलिए क्योंकि तुमने अब हमें इंद्रप्रस्थ लौटाने का वादा कर दिया है, पर पहले तुम्हें इस सरोवर से बाहर आना होगा। अपना ध्यान पूरा करते ही दुर्योधन सरोवर के बाहर आ जाते हैं। दुर्योधन कहते हैं कि वह गदा युद्ध करेंगे और जो पांडव चाहे उनकी इस चुनौती को स्वीकार कर ले। भीम दुर्योधन से युद्ध करने के लिए आगे आते हैं। युधिष्ठिर सहदेव से कहकर सहदेव का गधा दुर्योधन को दे देते हैं। जब दुर्योधन और भीम में अंतिम गदा युद्ध होने ही वाला था, उसी समय वहां बलराम पहुंच जाते हैं। बलराम को नारद जी ने तुरंत बता दिया था कि उनके दो प्रिय शिष्यों में गदा युद्ध होने जा रहा है, जो कि अंतिम है। उन्हें उसे देखने के लिए वहां तुरंत पहुंचना चाहिए। दुर्योधन और भीम अपने गुरु बलराम को प्रणाम करते हैं और फिर बलराम की आज्ञा से दोनों के बीच गदा युद्ध शुरू हो जाता है। दोनों का गदा युद्ध बहुत ही भयंकर था। दोनों ही एक दूसरे पर पूर्ण बल से प्रहार कर रहे थे, किंतु धीरे धीरे भीम दुर्योधन के आगे नहीं टिक पाते। दुर्योधन के शरीर पर भीम के किसी प्रकार का कोई असर नहीं होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि पांडवों के तेरह वर्ष के वनवास के दौरान दुर्योधन ने भीम का पुतला बनाकर उस पर अत्यंत गदा युद्ध का अभ्यास किया था, जिससे उसका शरीर ब्रज के समान हो गया था, किंतु यह उसके नाभि तक ही सीमित था, क्योंकि गदा युद्ध नाभि के नीचे नहीं उतरता है। भीम को कमजोर पड़ता और क्षतिग्रस्त होता देख श्री कृष्ण इशारे से भीम को ये संकेत देते हैं कि वह दुर्योधन की जंघा पर वार करे, भले ही यह युद्ध के नियमों के और गदा युद्ध के नियमों के भी खिलाफ है, किंतु दुर्योधन को हराने के लिए और धर्म की अधर्म पर विजय के लिए उन्हें ये करना ही होगा। भीम भी इस इशारे को समझकर तुरंत ही दुर्योधन की जंघा पर वार करते हैं, जिससे दुर्योधन की जंघा टूट जाती है और वह नीचे गिर पड़ते हैं। ये देख बलराम अत्यंत क्रोधित होते हैं कि उनके शिष्य ने उनकी दी हुई शिक्षा का अपमान किया है, गदा युद्ध के नियम का उल्लंघन किया है, अतः वह भीम को मारने के लिए उसकी ओर आगे बढ़ते हैं, किंतु श्री कृष्ण बलराम को ये कहकर रोक लेते हैं कि यह धर्म की विजय के लिए आवश्यक था। दुर्योधन अधर्म का पक्षधर है, आज उसके साथ छल करने से अधर्म पर धर्म की विजय हुई है। भले ही बलराम को ये पसंद नहीं होता, किंतु बलराम श्री कृष्ण की बात सुनकर रण क्षेत्र छोड़ देते हैं और इस तरह दुर्योधन की हार होती है और पांडव कुरुक्षेत्र महाभारत का युद्ध जीत लेते हैं।